नमस्कार, वनइंडिया हिंदी में आपका स्वागत है। मैं हूं शिखा धूरिया। पिछले साल फरवरी में कोरोना महामारी देश में फैली और मार्च में सरकार ने लॉकडाउन लगा दिया, जिस वजह से आम आदमी का बजट पटरी से उतर गया। लोगों को उम्मीद थी कि सरकार उनकी मदद करने के लिए महंगाई कम करेगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। पिछले कुछ ही महीनों में पेट्रोल, डीजल और एलपीजी के दाम अपने उच्चतम स्तर पर पहुंच गए हैं। लेकिन अब इस मामले में केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान का बड़ा बयान सामने आया है। मीडिया से बात करते हुए धर्मेंद्र प्रधान ने कहा कि पेट्रोल, डीजल और एलपीजी की कीमतें अब कम होने लगी हैं और आने वाले दिनों में इसे और कम कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि हमने पहले ही साफ कर दिया था कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में कच्चे तेल की कीमतों में कमी का लाभ अंतिम ग्राहकों को हस्तांतरित करेंगे। गौरतलब है कि पिछले एक महीने से रोजाना पेट्रोल डीजल के दाम कम हो रहे हैं या फिर वो स्थिर हैं। इसे 5 राज्यों में हो रहे चुनावों से जोड़कर भी देखा जा रहा है। विपक्षी दलों का कहना है कि सरकार चुनाव के चलते पेट्रोल डीजल के दाम नहीं बढ़ा रही है। जैसे चुनाव के नतीजे आएंगे फिर से पेट्रोल डीजल के दामों में बढ़ोतरी शुरू हो जाएगी। बहरहाल विपक्ष के इस दावे में कितना दम है ये तो 2 मई के बाद ही पता चल पाएगा। वहीं आपको बता दें कि रविवार को 5वें दिन लगातार पेट्रोल डीजल के दामों में कोई बढ़ोतरी नहीं हुई है। बीते मंगलवार को पेट्रोल 22 पैसे और डीजल 23 पैसे सस्ता हुआ था। ऐसे में अभी दिल्ली में पेट्रोल 90 रुपये 56 पैसे प्रति लीटर जबकि डीजल 80 रुपये 87 पैसे प्रति लीटर है। इस खबर में फिलहाल इतना ही। तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए वनइंडिया हिंदी के साथ।